जी हाँ, नमस्कार मित्रों, आज है आठ दिसंबर, यानी UPSC prelims को अभी पाँच महीने और उनतीस दिन ही बाकी है। डरना नहीं है, डिसिप्लिन के साथ तैयारी करनी है, वो कैसे कल हमने वीडियो में देखा था। आज जो काम की चीज़ है कि UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से इंडियन एक्सप्रेस में जाने लायक चीज़ें क्या थी, पॉलिटी, उसके Current Affairs और उसमें भी ये mains और निबंध के लिए कुछ काम के मुद्दे थे, जैसे Phantom Democracy क्या, Surveillance Capitalism, AFSPA Act, उसके सेलिएंट फीचर क्या है, सुप्रीम कोर्ट का उस पर क्या बोलना था, उसको वापस हटाने की मांग क्यों हो रही है। फिर कुछ agriculture related issues like stubble burning, Sri Lanka में Organic Farming को क्यों कम किया जा रहा है, स्पोर्ट्स डिप्लोमेसी और दूसरी चीज़ें। So one by one let us check. ये जो UPSC और उसमें निबंध का पेपर होता है, डेमोक्रेसी के साथ मिलते जुलते कई बार निबंध पूछे गए। जैसे 2019 में पूछा कि साउथ एशिया में जो सोसाइटी है तो उसमें वो स्टेट, राज्य की परिकल्पना थोड़ी कम है, लेकिन प्लूरल आइडेंटिटीज़, प्लूरल कल्चर्स, एक से ज़्यादा पहचान, एक से ज़्यादा संस्कृतियाँ, वो सब ज़्यादा चलता है। तो मतलब जो डेमोक्रेसी और सेक्युलरिज्म के कंसेप्ट जो अमेरिका या यूरोप में है, ऐसा सब यहाँ सिंगल हो जाए, वो सब चीज़ें क्यों मुश्किल है, उसकी बात करनी थी। फिर मॉडर्नाइजेशन, वेस्टर्नाइजेशन, वो दोनों सेम चीज़ नहीं है। ग्लोबलाइजेशन और नेशनलिज्म में क्या टकराव है, बहुत सारी चीज़ें। तो उसमें एक कॉमन मुद्दा, कॉमन एलिमेंट चलता है डेमोक्रेसी। आज एक बड़ा सा कॉलम था, उसमें से जाने लायक मुद्दे निबंध और mains पेपर टू के लिए। यूएसएसआर, सोवियत संघ का पतन होने के बाद वो जिन स्टेट्स को सपोर्ट करता था, ऐसे सब ईस्टर्न यूरोप और मिडल ईस्ट के सब जो देश थे, वहाँ पर भी लोकतंत्र लाने के लिए अलग-अलग Revolution हुए थे, जैसे velvet revolution, tulip revolution, rose revolution. हमको ये सारे के सारे याद नहीं रखने, एक दो अगर आप याद रख सके तो। ऑरेंज Revolution जो यूक्रेन में हुआ था, और जैस्मिन Revolution या अरब स्प्रिंग जो ट्यूनीशिया से शुरू हुआ था, ट्यूनीशिया किधर है, ये रहा मोरक्को, अल्जीरिया, ट्यूनीशिया, बाजू में लीबिया, इजिप्ट वगैरह। वो अरब स्प्रिंग, वहाँ पर किसी फल बेचने वाले को सरकारी अफसर परेशान कर रहे थे, उसने अपने को आग लगा दी, उसके बाद इतना सब माहौल बिगड़ गया और अलग-अलग देशों में तानाशाह को हटाने की सब मुहिम चलती है। इजिप्ट के अंदर भी उसके डिक्टे लीडर को हटाया गया था, वो सब चीज़ें थोड़ा बहुत आपको अंदाज़ होना चाहिए जब आप mains और निबंध और इंटरव्यू के लिए देख रहे हैं। सारे के सारे ये Revolution याद नहीं रखने। खैर, तो वो सब तो चला था और ऐसा लगे कि ये तो बहुत ज़ोरदार है और डेमोक्रेसी अब मजबूत हो रही है, but it is not necessary कि हर जगह ये सही ही चल रहा है, क्योंकि वर्तमान समय में आप पाते हैं रूस, तुर्की, बेलारूस, म्यांमार, वहाँ पर जो डेस्पोट या तानाशाह हैं, तो लोकतंत्र केवल नाम मात्र ही है। फ्री एंड फेयर इलेक्शन होते हैं तो लोग दिखाने के लिए, बाकी जितने ऑपोजिशन लीडर हैं वो सब तो जेल में फिट हैं।
आप कहें अमेरिका और ब्रिटेन में डेमोक्रेसी अच्छे से चल रही है, वो तो बहुत पुरानी डेमोक्रेसी और ये वो, वहाँ पर भी आप पाएंगे कि अब पॉलिटिक्स ज़्यादा डिवाइसिव हो रहा है, भेदभावपूर्ण, वो जो डोनाल्ड ट्रंप करता है, प्रवासी मजदूरों का विरोध, अल्पसंख्यकों का विरोध, ये सब चल रहा है। चीन के एक्सपर्ट्स वो तो हमेशा यही कहेंगे डेमोक्रेसी ख़राब है, कम्युनिज्म बेस्ट है। उनका ये कहना है कि ये जो डेमोक्रेसी का वेस्टर्न कंसेप्ट है वो गलत है, क्योंकि वो सब मानते हैं कि एशिया में प्लूरल आइडेंटिटीज़ हैं, तो वहाँ आप लोकतंत्र से अगर कुछ बनाना चाहेंगे तो उससे केवल सामाजिक विभाजन बढ़ता है, एथनिक टाइप्स बढ़ती हैं, राजनीतिक संघर्ष, और ऐसी सरकारें जो काफ़ी कमज़ोर होती है क्योंकि वो सब लोगों को खुश करने की कोशिश में रहती है। फिर चल रहा है Surveillance Capitalism, मतलब लोगों की निजी जीवन पर निगरानी करने वाला पूंजीवाद। फॉर एग्जाम्पल फेसबुक ने अपना सब यूज़र डेटा कैम्ब्रिज एनालिटिका नाम की एक कंपनी को बेचा और उसने वो सारा पर्सनल डेटा इस्तेमाल करके डोनाल्ड ट्रंप को इलेक्शन जितवाने के लिए लक्षित विज्ञापन, टारगेटेड एडवर्टाइजमेंट किए। वो कुछ ऐसा करते थे कि अमेरिका में कुछ लोग ऐसे हैं जो हिलेरी क्लिंटन को ही वोट देने वाले थे, कुछ लोग ऐसे थे जो डोनाल्ड ट्रंप को ही वोट देने वाले थे, लेकिन बीच में जो टेन टू ट्वेंटी परसेंट लोग ऐसे होंगे जो अभी तक इनडिसाइसिव थे कि मैं हिलेरी को वोट दूं या ट्रंप को, तो उनको फेसबुक द्वारा टारगेटेड एडवर्टाइजमेंट सब ऐसे दिखाए जाएं कि Hillary Clinton is a crooked lady और उसका तो ये कांड हो रहा है, वो कांड हो रहा है, ताकि उसका वो जो इनडिसाइसिव वोटर थे जो अभी निर्णय नहीं ले पा रहे थे वो भी ट्रंप के समर्थन में आ जाए। ऐसा सब किया गया। और बाकी सब देशों में भी ये फेसबुक से ऐसा पर्सनल डेटा निकाल के टारगेटेड कैंपेन किए जाते हैं। तो यानी डेमोक्रेसी अब पहले जैसी निष्पक्ष नहीं रही, उसके चुनाव निष्पक्ष नहीं रहते। जिसके पास पैसा है डेटा खरीदने का, एडवर्टाइजमेंट देने का, वो जीतने के चांस बढ़ जाते हैं। उसमें भी पॉल कैंपेनर्स उनको हायर किया जाए वगैरह चलते रहता है। प्रेत लोकतंत्र, Phantom Democracy. फैंटम मतलब भूत पिशाच जो दिखता तो है लेकिन आप हाथ लगाओ तो वो उधर है ही नहीं। उसी तरह डेमोक्रेसी आपको दिख तो रही है लेकिन हाथ लगाओ उधर है ही नहीं, जैसा ये म्यांमार, हांगकांग, रशिया वगैरह जगह पर चल रहा है। मतलब कि दिखावे के लिए चुनाव होते हैं लेकिन असल में लोकतंत्र है नहीं। और बाकी भी कुछ देश ऐसे जहाँ पर लोगों की धार्मिक स्वातंत्र्य, खान पान की स्वतंत्रता, वो सब पर डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तरीके से लीडर द्वारा कंट्रोल करने की कोशिश, सोशल मीडिया द्वारा लोगों को बहकाया जाए वगैरह। अब इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जो आप पहले से नहीं जानते, लेकिन क्या आपके पास उतनी वोकेबुलरी है कि आप ये सब चीज़ें 250 वर्ड्स में, 1200 वर्ड्स में, 1500 वर्ड्स में mains या निबंध के लिए लिख सके, राइट? तो उसके लिए ये सब आराम से पढ़िए और मंथन कीजिए। आगे का मुद्दा है पेपर थ्री और वहाँ पर इंटरनल सिक्योरिटी mains में एक बार प्रश्न पूछ भी लिया था।
पूछा था mains पेपर थ्री 2015 में क्यों ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट कॉन्स्टेंटली क्यों armed forces special powers act यानी AFSPA का विरोध करते हैं और उसमें क्या सुप्रीम कोर्ट का कहना है वगैरह पूछा गया था। तो ये आज ये एक्सप्लेन सीरीज आई थी, उसमें कुल मिलाकर सारा माल मिल ही जाता है, जल्दी से इसे देख लेते हैं। ये जो AFSPA कानून है, सशस्त्र बल विशेष अधिकार अधिनियम, अंग्रेज़ों के ज़माने में हिंद छोड़ो आंदोलन के दौरान उन्होंने बनाया था और आज़ादी के बाद भी प्राइम मिनिस्टर नेहरू ने इसको कायम रखा। अब इसमें बात यह होती है कि किसी एक इलाके को अशांत घोषित किया जाए, डिस्टर्ब एरिया, तो वहाँ पर सुरक्षा बलों को ज़्यादा पावर दिए जाते हैं। जैसे कि वो किसी को भी गोली मार सकते हैं अगर वो उसके पास हथियार है, कुछ संदिग्ध वो ऐसा काम कर रहा है जो आर्मी ऑफिसर को लगे नहीं ये कुछ बॉम्ब प्लांट कर रहा है, गाड़ी के नीचे क्यों खड़ा है वगैरह। तो बिना वारंट की गिरफ्तारी भी हो सकती है, बिना वारंट के मकानों की तलाशी भी ले सकते हैं। और मान लीजिए कोई ऐसा आरोप लगे कि फेक एनकाउंटर हुआ है, तो भी वो ऑफिसर के खिलाफ बिना यूनियन गवर्नमेंट की परमिशन के कोई कानूनन कार्रवाई हो नहीं सकती। तो ये हमेशा विवाद में क्यों रहता है कि ह्यूमन राइट्स आर वायलेटेड, मानव अधिकारों का उल्लंघन। जैसे ये लेटेस्ट मामला जो हुआ नागालैंड में कि कुछ वो वर्कर्स आ रहे थे घर वापस, लेकिन उनको गोली मार दी गई एम्बुश में, जब आर्मी को शायद कोई गलत टिप मिली थी कि वहाँ पर उग्रवादी आने वाले थे, लेकिन असल में वो सब सिविलियन थे। तो मेडल और पदोन्नति की लालच में फर्जी एनकाउंटर या बिना ज़्यादा जांच किए तुरंत ही गोली मार देना और वो सब काम की चिंता रहती है। सुप्रीम कोर्ट का इस पर क्या कहना है, ऐसा 2015 में पूछा, जिसका जवाब हमको आज ये एक्सप्लेन सीरीज में मिल जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने अलग अलग टाइम पे अलग अलग जजमेंट में क्या पाया। पहला कि ये गोली चला सकते हैं, लेकिन उससे पहले वो जो सस्पेक्ट है उसे वार्न करना चाहिए कि तुम रुक जाओ वरना गोली चला देंगे। ऐसा नहीं कि सीधा ही गोली मार दिया। ये नागालैंड के केस में कहा जाता है कि कोई वार्निंग नहीं दी थी, सीधा ही गोलीबार शुरू कर दी थी। दूसरा, अगर किसी व्यक्ति को आर्मी अरेस्ट करती है तो 24 घंटों के भीतर लोकल पुलिस को उसे दे देना होगा। और यहाँ पर डिस्टर्ब एरिया में आर्मी अलग इंस्टीट्यूशन के रूप में न काम करे, लेकिन डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ सहयोग के साथ उन्होंने काम करना है। अब असल में सुप्रीम कोर्ट ने कभी ये नहीं कहा कि AFSPA अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, असंवैधानिक ऐसा नहीं कहा, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में ही कुछ है कि डिस्टर्ब एरिया में टेम्पररी प्रोविजन के रूप में ऐसी मिलिट्री को भेजा जा सकता है। तो प्रेजेंटली ये कानून कहाँ कहाँ पर है उसकी भी लिस्ट पूरी दी गई है कि जहाँ पर पंजाब, त्रिपुरा और मेघालय से इसको हटा दिया है। हालांकि मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर, आसाम, जम्मू कश्मीर और अरुणाचल प्रदेश के कुछ इलाकों में ये कानून अभी जारी है। और अभी न्यूज़ में क्यों आया, क्योंकि नागालैंड राज्य सरकार ने ऐसा रेजोल्यूशन डाला है कि इस कानून को हटा देना चाहिए नागालैंड से।
फिर एक और मामला जुडिशरी और उसमें एग्जीक्यूटिव का पॉपुलिज्म, उस पर नाराज़गी। कुल मिलाकर बात यह है कि गुजरात और हरियाणा में रेलवे के कई प्रोजेक्ट अटके हुए हैं। वो इसलिए अटके हैं क्योंकि वो जो रेलवे की ज़मीन थी वहाँ पर झुग्गी झोपड़ियों वालों ने सब अतिक्रमण कर दिया है, गैरकानूनी कब्जा, और सरकार उसको हटा नहीं रही कि नहीं हमको फिर इलेक्शन में वोट नहीं आएगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने नाराज़गी जताई है कि इसमें असल में टैक्स पेयर का पैसा बर्बाद हो रहा है, क्योंकि प्रोजेक्ट आपने शुरू करवाया, आधी पटरी बनाई हो, आधी पटरी ख़त्म नहीं हो रही क्योंकि वो झोपड़ियाँ वहाँ पर हैं, तो जो आधी पटरी बना दी वो तो टैक्स पेयर का पैसा बर्बाद ही है क्योंकि प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं हुआ। तो ये जल्द से जल्द इसका सब एड्रेस किया जाए और फ्यूचर में ऐसा रोका जाए वगैरह। आगे का मुद्दा है जुडिशरी में high court and supreme court Judges salary and condition of service amendment bill 2021। वैसे कुछ बहुत ज़ोरदार चीज़ उसमें नहीं है कि सिर्फ रिटायर्ड जजेस की सैलरी उसको और इंक्रीज़ किया जाए या उसमें क्या होना चाहिए, टेक्निकल नियमों में कुछ सुधार है। कुछ जाने लायक होगा तो एक्सप्लेन सीरीज होगी तो देखेंगे। फिर हम आगे बढ़ते हैं इंटरनेशनल रिलेशन, तो उसमें Neighbour Myanmar, Myanmar में हमने कल देखा था कैसे उनकी लीडर आंग सान सू की को करीब 2 से 4 साल की सज़ा दी गई है मिलिट्री, वो जो अभी उनकी तानाशाही चल रही है। अब हालांकि इतने सालों तक भारत ज़्यादातर इस पर कुछ बोलता नहीं था क्योंकि उनको डर लगता था हम ज़्यादा बोलेंगे और मिलिट्री के वो म्यांमार मिलिट्री के लीडर्स वो नाराज़ हो जाएंगे और चीन की गोद में बैठ जाएंगे। लेकिन इस बार भारत सरकार ने ये कहा कि वी आर डिस्टर्ब, हम अशांत है ये जो सब पूरी चीज़ हुई है और रूल ऑफ लॉ होना चाहिए वगैरह। तो शायद ये पहली बार हुआ है कि भारत ने ऐसा कुछ कहा है। शायद एक्सपर्ट्स को ये लगता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये सब अमेरिका, यूरोप वगैरह देशों के साथ मिल के थोड़ा बहुत दबाव बनाकर वापस से, अ, कुछ रिफॉर्म लाने की म्यांमार में कोशिश करे ताकि चीन का हाथ मजबूत नहीं हो जाए वगैरह। चीन का ही नाम लिया है तो स्पोर्ट्स डिप्लोमेसी, कुछ दिन पहले हमने देखा कैसे वीमेन टेनिस एसोसिएशन ने बॉयकॉट कर दिया है कि वहाँ वो चाइनीज़ टेनिस स्टार के साथ रेप हुआ था और वो अब गायब है तो हम अब से वहाँ कोई टूर्नामेंट नहीं करेंगे। अब 2022 फरवरी में Winter Olympics, शीत ओलंपिक बीजिंग में होने वाले हैं, लेकिन अमेरिका के ऑफिशियल्स ने कहा है कि वी विल बॉयकॉट दिस क्योंकि चीन में ह्यूमन राइट एट्रोसिटी, मानव अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है। तो कुल मिलाकर बात यह है कि बाकी सब देश के भी बड़े नेता जाएंगे कि नहीं, कुछ कंफर्मेशन नहीं दिया, सिवाय रशिया के राष्ट्रपति पुतिन ने कहा हाँ मैं आऊँगा। तो इसमें पॉइंट्स टू अफेक्ट या पॉइंट्स टू रिफ्लेक्ट क्या है, आगे भी हमने देखा था चीन ने बहुत सारा पैसा स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर स्टेडियम बनाने में लगा दिया है। वहाँ पर स्पोर्ट इवेंट होगी तो बहुत ज़्यादा टूरिस्ट आएंगे और वो जितने भी स्पोर्ट्स इक्विपमेंट बनाते हैं उसका एक्सपोर्ट बढ़ेगा, कोरोना के बाद वापस थोड़ा Economy को मदद मिल जाए, ये सब उनका सोचना होगा। थोड़ी बहुत सॉफ्ट डिप्लोमेसी हो जाए, पीपल टू पीपल कनेक्ट, लेकिन वो सब हो नहीं पाएगा। इसलिए चीन नाराज़ है और उसने ये कहा है कि हम अमेरिका को सबक सिखाएंगे। वो कैसे सिखाएंगे अभी बोला नहीं, लेकिन कि हाँ हम सबक सिखाएंगे। तो इसमें भारत को क्या फ़र्क पड़ता है, क्योंकि हमने आगे भी मैंने बताया था कि इश्यूज़ अफेक्टिंग इंडियन इंटरेस्ट, उतना एंगल हमको देखना चाहिए। तो वहाँ एंगल ये होगा कि क्या भारत भी Winter Olympics को बॉयकॉट करेगा कि नहीं, क्योंकि नहीं करेगा तो अमेरिका नाराज़ हो जाएगा और करेगा तो चीन वाले मौज में आ जाएंगे। और दूसरा कि अगर सोचिए दोस्त की कीमत कब होती है, अपनी मुश्किल की घड़ी में। तो अगर चीन अमेरिका के खिलाफ कुछ एक्शन लेता है तो उस वक्त अमेरिका को याद आएगा नहीं मेरा तो दोस्त है भारत, मैं थोड़ी उसकी मदद करूँ, उसको और ज़्यादा मिलिट्री का सामान दे दूँ, टेक्नोलॉजी दे दूँ, उस पर टैक्स कम कर दूँ और उसको कहूँ कि तुम भी चीन के सामने मेरे साथ हो जाओ वगैरह। So actually it will create opportunities for us. ये दो लड़े उसमें भारत के लिए नए अवसर पैदा हो सकते हैं। ऐसा पहले भी हुआ था, एक बार अमेरिका और चीन ने एक दूसरे के खिलाफ बहुत ज़्यादा टैक्स बढ़ा दिया इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे, तो उसमें भारत को फ़ायदा ये हुआ कि पहले चीन वाले अमेरिका से सोयाबीन इंपोर्ट करते थे, लेकिन टैक्स बहुत बढ़ा दिया तो फिर भारत का सोयाबीन उसका एक्सपोर्ट चीन में बहुत बढ़ गया था। सो it creates opportunities. फिर ये सब डिफेंस में कुछ और भी vertical launch short range surface to air missile और वो सब कह दिया है, आराम से पढ़ लेना। पर्सन इन न्यूज़ में ज्ञानपीठ अवार्ड किसको दिया गया वो सब नॉन IAS एग्जाम के लिए रट लेना। डेथ में भारत की फर्स्ट वीमेन साइकियाट्रिस्ट मनोचिकित्सक Sharda Menon, उनका देहांत। Work life balance for ethics paper, UAE ने ऐसा कहा है कि अब से वहाँ पर वर्क डे होगा साढ़े चार दिन का, मतलब सोम मंगल बुध गुरु चार दिन और शुक्रवार सिर्फ आधा दिन होगा, तो साढ़े चार दिन का ही। इससे फ़ायदा क्या, वर्क लाइफ बैलेंस, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर सके वगैरह। पोर्टुगल ने भी एक कानून बनाया था कि ऑफिस आवर्स के बाद बॉस अपने एम्प्लॉयज़ को कांटेक्ट नहीं कर सकता वगैरह। साइंस में फिर एक और person in news, Anil Menon जो भारतीय मूल के डॉक्टर है, वो नासा के एस्ट्रोनॉट उनको बनाया जाएगा और फ्यूचर स्पेस मिशन में भेजा जाएगा। फिर मुद्दा है एनवायरनमेंट पॉल्यूशन, तो ये फसल अवशेष या पराली जलाना वो क्यों ख़राब है, कौन से राज्यों में होता है, कौन सी सीजन में होता है, उसको कम करने के लिए सरकार ने क्या कदम उठाए, हम पहले भी पढ़ चुके हैं, वापस ये सब रिपीट ही है, मैंने इंग्लिश में भी डाला है।
और हिंदी भी आप आराम से उसी कर सकते हैं। So go through that for prelims and mains. फिर एक मुद्दा है Organic Farming, ये भी हम आगे पढ़ चुके हैं। Organic Farming का मतलब क्या है? Cultivation without using artificial chemicals, pesticides, fertiliser. ये अच्छा क्यों है? हेल्थ के लिए अच्छा है, एनवायरनमेंट के लिए अच्छा है। बुरा क्यों है? क्योंकि आप अगर यूरिया और दूसरे केमिकल फर्टिलाइज़र इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो फसल की पैदावार कम हो जाएगी। एक हेक्टर में मान लीजिए 500 किलो टोमेटो कल्टीवेट होते हैं, उसकी जगह बनेगी 50 किलो ही पैदा हो, क्योंकि आपने वो केमिकल फर्टिलाइज़र नहीं डाले। भारत के अंदर कौन सा राज्य है जो 100% ऑर्गेनिक है? बोलो, सिक्किम। वहाँ पर उनकी विधानसभा ने कुछ ऐसे नियम कानून बनाए कि बाहर से केमिकल फर्टिलाइज़र वगैरह ला नहीं सकते। ना ऐसी सब चीज़ें श्रीलंका की सरकार को भी सपना आ गया कि हम भी ऐसा करेंगे, और उन्होंने कुछ समय से Organic Farming को बहुत ज़्यादा जोर दे रहे थे। उसका सब एडवर्टाइजमेंट, सब्सिडी, बाहर से जो केमिकल पेस्टिसाइड आ रहे हैं उसके इंपोर्ट पर ज़्यादा टैक्स लगाए, बैन लगाए, ऐसा सब खेल चल रहा था। फिर पता चला कि अचानक से क्रॉप यील्ड, पैदावार बहुत कम हो गई है। ये Economy के लिए ख़राब क्यों है? क्योंकि फूड की शॉर्टेज होती है और फूड का सप्लाई अगर कम हो जाए, क्योंकि प्रोडक्शन कम हो गया है, तो फूड इन्फ्लेशन, महंगाई बढ़ जाती है। और अगर अपना ही मान लीजिए चाय, रबर, कोकोनट ये सब महंगा हो जाए तो आप जब एक्सपोर्ट करेंगे तो श्रीलंका का कोई ख़रीदेगा नहीं, फॉरेन बायर, वो सब इंडिया या थाईलैंड या कहीं और से ख़रीद लेंगे। तो अभी श्रीलंकन सरकार और उनके राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षा, जो एक खास न्यूज़पेपर के हिसाब से तो दुनिया में उनसे ज़्यादा बड़ा कोई लीडर है ही नहीं, उनको अभी अपनी गलती का एहसास हुआ है और वो बोल रहे हैं कि नहीं, हम वापस ट्रेडिशनल केमिकल फार्मिंग को कल्टीवेट करने को प्रोत्साहन देंगे। फिर एक मुद्दा था ये वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट, आगे भी हमने देखा है, आज फिर से रिपीट हो रहा है। अब उसमें अलग-अलग डेटा दिया है, मैं पढ़ने नहीं बैठूंगा। mains और निबंध में लिखने के लिए कुछ मुद्दे आप लिख सकते हैं कि भारत के जैसे 10% अमीरों के पास 57% नेशनल इनकम है वगैरह। फिर कुछ और भी Economy के मुद्दे थे, लेकिन कुछ एग्जाम के लिए काम करनी। 2000 के नोट थे, वो पहले सर्कुलेशन का इतना हिस्सा थे, अब इतना है, वो सब Economic Survey आए और कुछ उसमें बहुत बड़ी बात हो कि black money point of view से तो देखेंगे, अदरवाइज नहीं। उसी तरह अगर अनएम्प्लॉयमेंट रेट कम हुआ तो उसका मतलब ये नहीं कि नए जॉब्स क्रिएट हुए हैं और वो सब यूपी की एनालिसिस दी है, वो भी हम पढ़ने नहीं बैठेंगे। अगला Economic Survey आने दो, वो कुछ बोले तो देखेंगे। So this was the newspaper for today. और अब जानते हैं थर्सडे को और संडे को मैं ये वीडियो नहीं बनाता, तो थर्सडे और फ्राइडे के न्यूज़पेपर में जाने लायक क्या था वो सीधा हम मिलेंगे फ्राइडे, अ, के वीडियो में।